शोर शुरू होता है और हमें दिखाया जाता है कि कैसे टुन टुन ड्रैगन ब्रेथिंग टेक्निक को परफॉर्म कर रहा होता है और प्रिंस युआन उसे काफी ज्यादा गौर के देख रहा होता है और उसे देखने से पता चलता है कि टुनटुन की ब्रेथिंग टेक्निक सच में काफी ज्यादा कमाल की है। टुनटुन के बॉडी के हिसाब से उसके सभी मूवमेंट उसके बॉडी के से पूरी तरह से मैच हो रहे थे और वो पूरी एकदम सही तरीके से पावर को ऑब्जर्व कर रहा है, जिसकी वजह से टुनटुन ने वहाँ पर हेवन एंड अर्थ की काफी ज्यादा एनर्जी को कंडेंस कर लिया था, जिसकी वजह से वहाँ पर टुनटुन के आसपास एक ब्लैक होल भी क्रिएट हो जाता है। प्रिंस युआन यहाँ पर ये देखकर काफी हैरान होता है कि टुनटुन ने अपनी थोड़ी सी पावर का इस्तेमाल करते हुए ड्रैगन ब्रेथिंग टेक्निक का इस्तेमाल करते हुए वहाँ पर काफी ज्यादा हेवन एंड अर्थ की एनर्जी को कंडेंस कर लिया है। इस पर प्रिंस युआन निराश होते हुए कहते हैं कि सच में ये टेक्निक काफी ज्यादा कमाल की है और ये बात सच है कि मैं अभी इसकी 0.1% भी इस टेक्निक को नहीं सीख पाया। और वो साथ साथ और प्रिंस युआन साथ ही साथ टुनटुन की रियल एबिलिटीज को भी देखकर काफी ज्यादा हैरान होता है, इसलिए वो टुनटुन रिस्पेक्ट देते हुए उसे काफी ज्यादा खाना ले आकर दे देता है। यहाँ पर टुनटुन खाना खाने लगता है और वहीं पीछे prince Yuan dragon breathing technique को फिर से एक बार प्रैक्टिस करने लगता है और इस बार वो पहले से काफी ज्यादा अच्छी तरह से इस ड्रैगन ब्रेथिंग टेक्निक को परफॉर्म कर रहा है, जिसे देखकर मिस याओ काफी ज्यादा खुश होती है और कहती है कि सच में तुम काफी ज्यादा कमाल के हो, मुझे नहीं पता था कि तुम इस टेक्निक को इतनी जल्दी आसानी से सीखने लगोगे। और वहीं पर हमें प्रिंस युआन को दिखाया जो कि थोड़ी सी ही प्रैक्टिस करने के बावजूद वहाँ पर काफी एनर्जी को ऑब्जर्व कर लेता है, जिसकी वजह से उसके मेंटेनेंस धीरे धीरे सही होने लगते हैं और साथ ही साथ उसे काफी ज्यादा दर्द होने लगता है वहाँ पर। अभी मिस याओ खड़ी होते हुए कहती है कि तुम्हें क्या लगा तुम इस टेक्निक को इतनी आसानी से मास्टर कर लोगे? इस टेक्निक को सीखने में काफी ज्यादा पेनफुल दर्द होता है, मैं तुम्हें खुद ही नहीं समझा सकती कि मुझे शुरू में इस टेक्निक को सीखने में इतना ज्यादा पेन महसूस हुआ था। और वो जैसे ही प्रिंस युआन की तरफ देखती है तो वहाँ पर प्रिंस युआन पूरी तरह से सही सलामत खड़ा हो जाता है और उसे देखकर ऐसा लगता है कि उसे थोड़ी सी भी तकलीफ हुई ही नहीं है। और प्रिंस युआन की इतनी अच्छी कंडीशन देखकर मिस याओ को अपने ऊपर भरोसा ही नहीं होता। और वहीं प्रिंस युआन एक बार फिर से ड्रैगन ब्रेथिंग टेक्निक को प्रैक्टिस करने के लिए तैयार होने लगता है और कहता है कि सच में ये टेक्निक काफी ज्यादा खतरनाक है और बहुत ही अच्छी है, यदि मैं इस टेक्निक को मास्टर करने लगूं तो हो सकता है कि मैं जल्द से जल्द अपने सभी मेंटेनेंस को एक्टिवेट कर सकता हूँ। इस पर मिस याओ उसे डांटते हुए कहती है कि तुम क्या पागल हो, तुम मरना चाहते हो, तुम नहीं जानते कि ड्रैगन ब्रेथिंग टेक्निक को कोई भी इंसान सिर्फ दिन भर में एक ही बार प्रैक्टिस कर सकता है, क्योंकि इसमें काफी ज्यादा पेन होता है जिससे किसी भी नॉर्मल इंसान की जान भी जा सकती है। इस पर प्रिंस युआन मिस याओ को बताते हुए कहता है कि लेकिन मेरे साथ ऐसा नहीं है, मैं इस टेक्निक को सीखने के बाद बिल्कुल ही नॉर्मल फील कर रहा हूँ और मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं इसे एक बार दो बार और भी प्रैक्टिस कर सकता हूँ। जिस पर मिस याओ काफी ज्यादा हैरान होकर सोचने लगती है और कहती है कि सच में कहीं ये उसी वजह से नहीं, क्योंकि जब प्रिंस युआन पैदा हुआ था तब उस समय उसके आठों के आठ मेंटेनेंस पूरी तरह से ओपन थे और साथ ही साथ उसके पास बचपन में ड्रैगन ब्लेसिंग भी थी और मुझे लगता है कि ये इसी वजह से इतनी दर्द को आसानी से झेल पा रहा है। और वहीं दूसरी तरफ हमें प्रिंस युआन को दिखाया जो कि ड्रैगन ब्रेथिंग टेक्निक को फिर से प्रैक्टिस करना शुरू कर दिया था। और मिस याओ यहाँ पर प्रिंस युआन को देखते हुए कहती है कि मैं देखना चाहूंगी कि ये लड़का कितनी बार इस टेक्निक को परफॉर्म कर सकता है। और यहाँ पर थोड़ी देर बाद ही प्रिंस युआन थक नीचे गिर जाता है। वो लास्ट में कहता है कि बस अब मुझसे अब और नहीं होगा। जिस पर मिस याओ प्रिंस युआन के पास आते हुए कहते हैं कि तुमने ऑलरेडी इस टेक्निक को दिन में 4 बार प्रैक्टिस कर लिया है। तुम खुद को इतनी जल्दी अंडर एस्टिमेट मत करो क्योंकि ये सच में काफी ज्यादा खतरनाक टेक्निक है। मुझे तो शुरू में लगा था कि मेरे ग्रैंडपा ऐसे ही तुम्हारी बिना वजह तारीफ कर रहे हैं, लेकिन मुझे अब ये देखकर अच्छी तरह से मालूम हो गया कि वो जो भी कह रहे थे वो बिल्कुल सही कह रहे थे। और ग्रैंडपा की ये सारी बात सुनकर प्रिंस युआन को फिर से ये याद आने लगता है कि मिस याओ के पास काफी ज्यादा पावर्स हैं, लेकिन किसी कारण की वजह से उन्हें अपनी सारी पावर यूज नहीं कर सकती। तो इसका मतलब ये है कि मिस याओ को हेवनली मार्क के बारे में काफी ज्यादा कुछ मालूम है। जिस पर मिस याओ प्रिंस युआन को जवाब देते हुए कहते हैं कि हाँ, तुमने बिल्कुल सही कहा। जिस पर प्रिंस युआन उनसे कहता है कि ये तो बहुत ही अच्छा है, तुम मुझे किसी भी तरह से करके कुछ हेवनली मार्क्स के बारे में कुछ बता दो, क्योंकि यहाँ पर जल्द ही एक ग्रैंड कॉम्पिटिशन आने वाला है जिसे शुरू होने से पहले मैं खुद को पूरी तरह से तैयार करना चाहता हूँ। जिस पर मिस याओ उसे उसकी बात काटते हुए कहते हैं कि नहीं, मुझसे बिल्कुल ही उम्मीद न रखो क्योंकि मुझे कुछ भी सिखाने नहीं आता। लेकिन वहीं प्रिंस युआन मिस याओ की सारी कमजोरी के बारे में जानता है और वो उनसे ब्लैकमेल करते हुए कहता है कि यदि तुम मुझे कोई भी टेक्निक सिखाओगी तो मैं तुमसे वादा करता हूँ कि मैं तुम्हें यहाँ सिटी की सबसे मशहूर वाइन को पिलाऊंगा। और प्रिंस युआन की ये सारी बात सुनकर मिस याओ तुरंत ही एग्री हो जाती है। जिस पर वो तुरंत ही प्रिंस युआन से पूछते हैं कि चलो फिर तुम बताओ हेवनली मार्क को बनाने की सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है। जिस पर प्रिंस युआन जवाब देते हुए कहता है कि वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज सोल है। जिस पर मिस याओ कहते हैं कि हाँ, तुमने बिल्कुल सही कहा, लेकिन मैं तुम्हें ये बात बता दूं कि तुम्हारी सोल काफी ज्यादा कमजोर है और तुम्हें यदि मेरे से सीखना है तो तुम्हें अपनी सोल को काफी ज्यादा मजबूत बनाना होगा, तभी मैं तुम्हें कुछ सिखा सकती हूँ। जिसे स्ट्रॉन्ग करने के लिए मेरे ग्रैंडफादर ने ऑलरेडी तुम्हें योस टेक्निक दी है। यदि तुम उस टेक्निक का इस्तेमाल करते हो तो तुम जल्द से जल्द अपनी सोल को पूरी तरह से स्ट्रॉन्ग कर सकते हो। और मिस याओ की ये सारी बातें सुनकर प्रिंस युआन तुरंत ही अगले दिन से अपनी सोल को और भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग करने की पूरी तरह से कोशिश करने लगा है। और यहाँ पर वो अपने कियोस वर्ड टेक्निक का इस्तेमाल करता है और इस कियोस वर्ड टेक्निक का इस्तेमाल करते हुए वहाँ पर प्रिंस युआन की सोल एक अजीब से खाली डायमेंशन में पहुंच जाती है, जहाँ पर प्रिंस युआन के सामने वहाँ पर एक ब्लैक होल पोर्टल भी आ जाता है और वहाँ पर उस पोर्टल के अंदर से प्रिंस युआन को एक अजीब सी आवाज सुनाई देती है, जो आवाज प्रिंस युआन को इस टेक्निक के बारे में समझाते हुए कहती है कि तुम्हें चाहे कुछ भी करके इस पोर्टल के पार जाना होगा। और इस पोर्टल की तरह यहाँ पर टोटल 9 पोर्टल्स हैं। जैसे जैसे तुम इन पोर्टल्स को पार करोगे तो तुम्हारी सोल के ऊपर एक बहुत ही ज्यादा खतरनाक प्रेशर पड़ेगा और यदि जिस समय तुम्हारी बॉडी इन सभी प्रेशर को झेलने के काबिल होते है तो इसका मतलब साफ है कि तुम्हारी बॉडी, तुम्हारी सोल यहाँ पर काफी ज्यादा स्ट्रांग हो चुकी है। लेकिन तुम्हें ये बात याद रहे कि ये प्रोसेस पूरी तरह से यहाँ पर दर्द से भरा हुआ है। और प्रिंस युआन भी ये सारी बातें सुनकर समझ जाता है कि इस टेक्निक का नाम ऐसे ही योस टेक्निक नहीं है। इस टेक्निक को सीखते समय मुझे काफी ज्यादा दर्द महसूस होगा, लेकिन मैं इससे हार नहीं सकता। मैं अपने आप को जल्द से जल्द ताकतवर करना चाहता हूँ। और इसके साथ ही हमारा ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है।